हेलो दोश्तों आज शेयर करने वाली लौकी की बहुत ही सिंपल लेकि मज़ेदाज से बनने वाली सबजी की रेस्पी बहुत ही जी है इसको बनाना तो बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने आदक लोके करीब लौकी ली थी सॉफ्ट लौकी ली थी तो यहां पर छोटे दे में जीर प्रीmas Estoil岸 में इसमें 2 तेज पते उल्पट इन यूज्झ को डालने के बाद इसमें मैं डालने वाली हूँ इसको डालाएक इसे सबजी का तेस्ट of अप्लेवर बहुत आप किसी भी सब्जी में साबुत धनिया डाल के एक बार जरूर देखेएगा सब्जी का टेस्टी अलग ही हो जाता है उसके मैंने यहां पर यह बड़े साची प्याज को इस तरीके से लंबा चॉप कर लिया तो वह इसमें एड कर दी है इसको हमें जानदा नहीं पकाना है हल का सुने रहा होने तक ही हम इसको पकाएंगे साथ मैंने दो साबुत लाल मिर्ची ली थी वह भी इसमें एड कर दी है यहां पर दो से तीन मिनिट लगते हो प्याज हमारी हलकी सुनेरी हो जाएगी तो यहां पर देखेए प्याज मेरी हलकी सुनेरी हो चुकी है तो यहां प चमच हल्दी पाउड़र एड़ किया है एक चमच मैंने लार मिल्ची पाउड़र एड़ किया है इन दोनों चीजों को पहले थोड़ी से बस टमाटर के साथ ही इसी तरह से पकाएंगे उसके अधिसात मैंने यहाँ पर कसूरी मैथी वी एड़ कर दी है ज्यादा मसाले नहीं है अनुसार एड़ कर दीजेगा अब नमक के साथ हम तमाटर को अच्छे से पकाएंगे तक हह तक यह तैल ना चोड़ते हैं अच्छे से बख चुगे तेल भी इन ने चोड़ दिया है तो इसमें हम लॉकी को अब टाल देंगे जो कि मैं अच्छे से दोख यह साब करके र कोकर को बंद करके अपने को कर को चार सीटियां दूंगे इससे लौकी अच्छे से मिक्स हो जाएगी इसलिए तो चार सीटी आगें ती सीटी निकल चुकी है कोकर खोल दिया देखिए लौकी एक दम पक्के तयार हो गई है अलग बाउल में इसको ट्रांसफर करनेंगे तो ल करेंगे कमेंट आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी मिलती हूं नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए बाई